सो वेलकम गाइस, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आप uscpa करते हैं तो आपको किस तरीके से कैनेडियन सीपीए मिल सकता है with the help of mutual recognition agreement. बहुत सारे स्टूडेंट जो कि कनाडा में रहते हैं, कनाडा में पीआर हो गई है उनकी, या स्टूडेंट वीज़ा पे गए, वर्क वीज़ा पे गए, और उनके मन में कंफ्यूजन है कि सर हम कनाडा का सीपीए करें या यूएस का सीपीए करें, किसकी वैल्यू ज़्यादा होने वाली है और किस तरीके से आपको US CPA Canadian CPA से आसान पड़ने वाला है। अगर आप कनाडा में जाने वाले हैं, क्या आपके लिए अप्रोच होगी, क्या वैल्यू है US CPA की कनाडा में, वो सारा का सारा डिस्कशन हम इस वीडियो के थ्रू करने जा रहे हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, जिससे कि आपको टाइम टू टाइम इस प्रकार के नोटिफिकेशन मिल सके। कि म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट, देखिए कैनेडियन बॉडी जो सीपीए है और यूएस सीपीए की जो बॉडी, उनके बीच में एक म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट होता है। इस म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट का मतलब होता है रेसिप्रोकल एग्रीमेंट होता है, यानी कि अगर आपके पास यूएसए का सीपीए है तो आपको इस एमआरए का बेनिफिट लेकर कैनेडियन सीपीए मिल जाता है। तो मैं जनरली ऐसे स्टूडेंट जो कि कनाडा में रहते हैं, कनाडा सीपीए करने की सोच रहे हैं, मैं उनको एडवाइस करूंगा कि आप यूएस सीपीए कीजिए। सबसे बड़ा एडवांटेज आपको ये मिलेगा कि आपको बहुत सारी जो एग्जाम देनी पड़ती है कनाडा में, देखिए financial reporting, strategic and governance, management accounting, auditing, finance, taxation, उसके बाद इलेक्टिव मॉड्यूल्स अलग है और फिर कोर मॉड्यूल अलग है, कैपस्टोन। तो कनाडा सीपीए बहुत लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, मतलब, और सच बोल रहा हूं, आपका जो एक्सपेंडिचर है वो यूएस सीपीए से तीन गुना ज्यादा आ जाएगा। यहां पर एक्सपेंडिचर भी कम है यूएस सीपीए में, और यूएस सीपीए में केवल चार पेपर है। तो आपको ये नहीं सोचना है, आपको अगर कनाडा की आपकी पीआर हो चुकी है या आप स्टूडेंट वीजा पे, आपको कनाडा सीपीए भी मिल जाएगा। आप म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट का बेनिफिट लीजिए। तो मैं आपको ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको डायरेक्ट एंट्री के थ्रू नहीं जाना चाहिए, आपको यूएस सीपीए करना चाहिए, और यूएस सीपीए की वैल्यू भी बहुत ज्यादा है, और कनाडा का सीपीए तो आपको मिल रहा है। आपके पास 150 आवर की क्रेडिट्स होनी चाहिए। 150 आवर कैसे आते हैं सर? 90 क्रेडिट्स आपको ग्रेजुएशन के मिलते हैं और 60 क्रेडिट आपको मास्टर। यूएस सीपीए की आप चारों एग्जाम को पास कीजिए, उसके लाइसेंस को अप्लाई कीजिए, और फिर फॉर्म फॉर्मेलिटीज होती है, केवल फॉर्म फिल करना होता है एक्सपीरियंस लेटर का, उसके लिए AKPIS institute आपकी हेल्प करेगा। अगर आप यूएस सीपीए कर चुके हैं या करना चाहते हैं और आप उसको सीपीए कनाडा में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो भी आप हमारे इंस्टीट्यूट से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। सो मैं यूएस सीपीए के बारे में इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सीपीए में केवल चार पेपर हैं यूएस सीपीए में, फार, ऑडिट, रेगुलेशन और टैक्स के भी दो ही सब्जेक्ट हैं। तो ओनली फोर पेपर आपको देना है। सर एमसीक्यू बेस्ड है मेजॉरिटी, फ्लेक्सिबिलिटी है, कनाडा में भी सेंटर होता है। और सबसे अच्छी बात, अगर आप कनाडा जाने की सोच रहे हैं, अभी आप इंडिया में ही हैं, तो आपको पता है कनाडा सीपीए की एग्जाम आप इंडिया में नहीं दे सकते, लेकिन यूएस सीपीए की एग्जाम आप कनाडा में भी दे सकते हैं, इंडिया में भी दे सकते हैं, कहीं भी दे सकते हैं। और कनाडा सीपीए काफी लॉन्ग टर्म प्रोसेस, काफी लेंथी प्रोसेस, मतलब आपको 12 से 15 सब्जेक्ट पढ़ना है, 15 सब्जेक्ट पढ़ना और यहाँ केवल 4 सब्जेक्ट पढ़ना। तो अब आपका क्वेश्चन होगा सर कि यूएस सीपीए हम अगर कर लेते हैं तो वैल्यू किसकी ज्यादा? अरे वैल्यू तो यूएस सीपीए के कारण आपको कनाडा सीपीए तो मिल ही रहा है ना, तो आपके पास तो ड्यूअल डेजिग्नेशन आ रहा है, दो डिग्री आपको मिल रही है। और यूएस कंपनी की जो प्रेजेंस है वो कनाडा में बहुत ज्यादा है। तो आप सोचिए अगर आपको बिग फोर में प्लेसमेंट मिल जाता है, डिलॉइट, केपीएमजी, ई एंड वाई, सोचिए तो क्या वैल्यू होगी आपकी। और सबसे अच्छी बात, कनाडा और यूएसए के बिजनेस रिलेशनशिप, बॉर्डर इतने कनेक्टेड हैं, बहुत सारी US based multinational companies Canada में है, तो यूएस सीपीए भी उतना ही रिकॉग्नाइज किया जाएगा जितना कैनेडियन सीपीए। और बहुत सारे लोग तो जॉब यूएसए में करते हैं, शाम को कनाडा आ जाते हैं घर, तो बॉर्डर इतने कनेक्टेड हैं तो आपको कोई इशू नहीं आने वाला है। ऑनलाइन आपको एग्जाम देनी है यूएस सीपीए की, फ्लेक्सिबिलिटी है, एक एक पेपर करके दे सकते हैं। तो जहां एक्सपेंडिचर कम हो, जिसमें पास होने के चांसेस ज्यादा हो, वो आपके लिए यूएस सीपीए है। और मैं आपको एक और बात बता रहा हूं, कल को कनाडा से आप यूएस शिफ्ट हो जाएं या वापस इंडिया आ जाए, कनाडा सीपीए की वैल्यू केवल कनाडा में, लेकिन यूएस सीपीए ग्लोबल प्रोफेशन है because of the American companies presence, largest economy of the world, dollar is a international currency, 25 trillion dollar की इकोनॉमी है। तो यूएस सीपीए की वैल्यू इंडिया में है, ऑस्ट्रेलिया में है, कनाडा में, हर कंट्री में है, लेकिन कनाडा सीपीए केवल कनाडा की टेरिटरी तक है। तो अगर आप पीआर बेसिस पे जाते हैं तो मेरा सजेशन आपको यूएस सीपीए करना चाहिए। माइग्रेशन हम आपको करा के देंगे हमारे के थ्रू, आपको 101% कैनेडियन सीपीए हम दिलवा के रहेंगे। तो मैं आपको ये बार-बार बोल रहा हूं कि यूएस सीपीए को चूज कीजिए। और एक और सबसे बड़ा रीजन जो है यूएस सीपीए करने का वो यही होगा, जॉब अपॉर्चुनिटी इटसेल्फ कनाडा में यूएस सीपीए की बहुत ज्यादा है। बहुत सारे कैंडिडेट हमसे कनाडा से सीपीए की क्लासेस लेते हैं और जो इंडिया से माइग्रेट होके जाते हैं, उनका एक्सपीरियंस मैं आपसे कह रहा हूं कि आपका जो पैकेज होगा वो 80,000 से, जो आपका 80,000 कैनेडियन डॉलर, यहां पे मैं कैनेडियन डॉलर को कंसीडर कर रहा हूं, 80 से 1 लाख कैनेडियन डॉलर की रेंज में आपका पैकेज हो सकता है एज ए इनिशियल। मेरा एक स्टूडेंट है, निशांत नाम है, उसने केवल अभी फार को पास किया है अकाउंटिंग का और एक कंपनी में वो कंट्रोलर की पोजीशन पे हायर हो चुका है। 67,000 डॉलर उसका ईयरली पैकेज है। He is just 21 year तो यही मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आपको वाइस डिसीजन लेना है और इस म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट के थ्रू आपको यूएस सीपीए करना और फिर उसको कैनेडियन सीपीए में कन्वर्ट करना। बहुत सारी बॉडी के साथ में यूएस सीपीए का म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट। तो और भी अगर आपके मन में क्वेश्चंस हैं इस प्रकार के तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप हमसे बात कर सकते हैं। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है so please like and subscribe the channel. Thank you for watching this video. Thank you very much.